मुसल्मान का जो टूबी रिजर्वेशन है जैसे कांग्रेस गवर्मेंट आई थी वह इमिडेट हमें फरस्ट काबिनेट मीटिंग में रखे टूबी रिजर्वेशन को रिवोग करते हैं कर बोकर उनका वादा था लेकिन वह आस तज में वह वादा वादा ही रहा कामी फुल कोई भी पार्टी हो वोट लेने वाली पार्टी इन लोगों को हम लोग ऐसे नहीं छोड़ेंगे इंडिया जहां भी आइंटी पीपल पॉलिस बनती है या अवाम के खिलाफ पॉलिस बनती है तो से खिलाफ फस्ट फेस में फर्स्ट लाइन में आकि जो बात कराती हो लास्ट यह चला था उद्धा तक गए थे और हमारे डिमेंड्स रखे थे कि प्रूब रिजरवेशन कांतरा जायोग रिपोर्ट और शेडूर के वास्टे रिजरवेशन के वास्त मुद्धा रखे गए थे लेकिन कहां भी हमें जो जाता के बाद में वहां से एक मिनिस्ट लास्ट यह जाता चलता हुआ बेलगाई वी सेशन में जाके हमें अपना बात रखेंगे हम इसमें हमारे एक छे मुद्धे हैं यह क्या को जो इंटरनल रिजरवेशन मिलना था वह अभी तक मिलको नहीं है इसके वास्ते शेडूल कैस्ट बहुत प्रटेस्ट कर लेगे हैं लेकिन आज तक भी काम भी वह रिजरवेशन आपको नहीं है इसलिए हमें वह एक शेडूल कैस्ट के वास्ते रिजरवेशन डिमैंड कर रहे हैं दूसरा मुसलमान का जो टूबी रिजरवेशन है जैसे यह कांग्रेस गोर्मेंट आई थी वह इमिनेट हमें फस्ट काबिन मीटिंग में रखे टूबी रिजरवेशन को रिवॉक करते हैं उनका वादा था लेकिन वास तच भी वादा वादा ही रहा कामी पुल्फिम नहीं हुआ यह मुसलमान अपनी कम्यूटी का 90% कांग्रेस सरकार को देख है लेकिन अब तक प्रूबी रिजरवेशन रिवोक हो यही जो सिद्रा माय सरकार के गवर्मेंट है लास्ट टम्स में क्या कि ती जाति गंडी करता थि क्या संससर की दी लेकिन आज थक पो इंप्लीमेंटेशन मेंने यकी पपलिचोंकरा कि लेकिन अज तक पब्लिच करना और चोति बात क्या है है वक्ड करनाटा का स्टेट में इंप्लिमेंट नहीं करना उसे एक रजूरेशन करनाटा कार्मेंट वो के हमारे एक विवन क्या है यह शेडूल्स और नटलीस्ट यह जो आने वाला ब्जेट है 25 और 26 का बजट है जो मुसल्मान जो सब्सक्राइब करना तका है उसके वासे हम मैंनोरिटिस के वासे 10,000 क्रोड रुपिस का डिमैंड कर रहे हैं कि वो बजट मिलेके हैं तो ऐसे एक चीज को हम लोगो बात उठाके आगे बढ़के हैं लेकिन मैं यह चीज से शोशल डॉमकर करता हूं तमाम जो सेक्यूलर मेंड़ अद्मिया ही जो आर्गनेशन सी इंट्रिशन सी ही जो लीडर सी हमारे साथ दे हमारे सोच में जुड़ कर यह बेलगा चलो जो जाता तू है उसको सक्सास बनाने की मैं गुजारिश करता हूं शोशल डेमोकरिटिक पार्टी ओफ इंडिया की जानिप से अमबेट कर जाता वन चला था पिछले साथ यहीं विंटर सेशन में हम लोगोंने कहीं डिमांड रखे थे लेकिन इसके बावजूद भी ओडिमांड पूरे नहीं हो गये थे पिछली बार मैंगलोर से हम लोग ब एलेक्शन से पहले और एलेक्शन की बाद जो कमिट्मेंट्स किये थे वादा किया था यह इन लोगोंने नहीं पूरा किया है और इसको यूटन लिये हैं यह हमारा स्लोगन ही वही है यूटन सरकार बोलकर हम लोग स्लोगन दे रहे हैं इस मुद्दे पर हम लोग दुबार इस बार winter session में हम लोग पहुंच रहे हैं वही जो demands जो पिछले बार रखे थे और थोड़े demands इसके साथ जमाव उपर हम लोग लेके जाके winter session में रख रहे हैं इसको पूरा करना है अब डिमांड्स तो हमारे कई हमारे बार हम लोगों ने दोराया है अब इसके सिलसिले में मैं ये डिमांज जो भी है करनाटक के तमाम अवाम के लिए डिमांज हम लोगों ने रखा है ये हमारे पार्टी के इंडिविजन डिमांज नहीं है अवाम को मद्दे नजर रखकर ये डिमांज रखे हैं तो मैं तमाम करनाटक के अवाम से गुजारिश करता हूँ इस demands को जो हम लोग लेके आगे बढ़ रहे हैं इसमें आप लोग सब मिलकर हमें साथ दे एक अंदोलन है यह यह हमारा हक हम लोग मांग रहे हैं हम लोग उने मिलकर इसी सरकार को vote देकर आज government बनाने के लिए मौका दिया है और यह vote लेकर government बनाने के बाद आज हम लोगों को हमारे demands पूरा नहीं कर रहे हैं इनको याद दिलाने के लिए हम लोग ये जता निकाले हैं तमाम लोगों से गुजारिश करता हूँ अलग-अलग districts में हम लोग पहुंच रहे हैं ओड़की से लेकर हम लोग बिलगावी तक 11 districts आते हैं अमाम लोगों से और दूसरे दीगर जो districts है आप लोग सब हमें awareness प्रेट करना है अवाम में बताना है कि ये सब चीजे हमारे पूरे करना है